जय हिंद दोस्तों, आप सभी का मैं अपने चैनल पे वेलकम करता हूं। रोज़ मैं आपके लिए gk gs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट लेकर आता हूं। आज के इस सेशन में भी हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं, इसलिए आप पूरे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें जितने क्वेश्चन हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए, पहला क्वेश्चन जो लिया गया है, पहला क्वेश्चन है हमारा, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आपको उस स्थान का नाम बताना है जहाँ यूनेस्को का मुख्यालय स्थित है। देखिए, इसमें चार विकल्प हैं और जो सही उत्तर है वो आपका पहला वाला है, पेरिस में स्थित है। तो इसको ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा और भी आप इस पे ध्यान दीजिए क्योंकि क्वेश्चन कई तरीके से पूछे जाते हैं। ये यूनेस्को फ्रांस में स्थित है, ये तो ध्यान रखिएगा। उसके अलावा इसकी स्थापना 4 नवंबर 1946 को हुई थी, ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। चार नवंबर उन्नीस सौ, चार नवंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी इसकी स्थापना, इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं आप। अगला क्वेश्चन है हमारा, ये 1946 है, छियालीस। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय पक्षी है? आपको बताना है इसमें से राष्ट्रीय पक्षी जो है कौन सा है हमारे देश का। आपके सामने चार विकल्प हैं और इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका तीसरा वाला है, क्योंकि आप जानते हैं हमारे देश के राष्ट्रीय पक्षी का नाम मोर है। एक बात और ध्यान दीजिएगा, इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो पाओ क्रिस्टेटस है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। और इसको राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था 1 फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ में। इसको लिख लीजिएगा कहीं ना कहीं, 1 फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ, एक फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को भारत का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था मोर को। इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का चावल भंडार किस राज्य को कहते हैं? आपको बताना है भारत के किस राज्य को चावल भंडार कहा जाता है। तो मैं आपको बता देता हूं, इसमें जो चौथा विकल्प है ये सही होगा, क्योंकि आंध्र प्रदेश को ही कहा जाता है चावल का कटोरा। इसको ध्यान रखिएगा, यह ऐतिहासिक रूप से आंध्र प्रदेश को ही कहा जाता है चावल का कटोरा। उसके अलावा जैसे और भी कई जगह पे आपको छत्तीसगढ़ का भी नाम मिल जाएगा। और मैं आपको बता देता हूं कि आंध्र प्रदेश में पूर्वी गोदावरी जिला आंध्र प्रदेश के चावल का कटोरा के रूप में जाना जाता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन, पलायन वेग का दर क्या होता है? आपको बताना है पलायन वेग। पलायन वेग पहले आप जान लीजिए क्या होता है, मैं आपको बता देता हूं। जैसे गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र होता है पृथ्वी के चारों ओर, और इस क्षेत्र के बाहर किसी वस्तु को या किसी पिंड को पहुंचाने के लिए जिस वेग से फेंका जाता है उसी को पलायन वेग कहा जाता है। और इसके अलावा आप जान लीजिए इसमें जो सही उत्तर है वो आपका दूसरा वाला है, क्योंकि इसमें क्या दिया गया है, 11 किलोमीटर पर सेकेंड। ध्यान दीजिएगा, अलग-अलग यूनिट में अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन मतलब आंसर मिल जाएगा, इसको भी ध्यान रखिएगा। जैसे यहाँ 11 किलोमीटर पर सेकंड दिया गया है, कभी-कभी मील पर सेकंड में दिया जाता है, कभी-कभी मीटर पर सेकंड, किलोमीटर पर घंटा में भी आ जाता है। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं, तो आपको हर चीज़ पे ध्यान देना होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वैसे तो जो 11 किलोमीटर पर सेकंड दिया गया है, ग्यारह दशमलव एक एक आठ छः होता है, लेकिन यहाँ ग्यारह ही दिया गया है तो वही लगाया जाएगा जो इसके आसपास होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन से बौद्ध स्थल में पत्थर से तरासे शिल्प नहीं है? आपको बताना है कौन से बौद्ध स्थल में पत्थर से तरासे शिल्प नहीं है। अजंता, कार्ले, नासिक या फिर नागार्जुन कोंडा। इसमें से सही उत्तर कौन सा है वो आपको बताना है। इन चारों विकल्प में से देखिए, इसमें उसका नाम बताना है जो, जो पत्थर से तरासे शिल्प नहीं है। इसमें चौथा विकल्प जो दिया गया है पत्थर से तरासे शिल्प नहीं है, बाकी सब हैं, इसको ध्यान रखिएगा। उसमें और भी नाम आते हैं, जैसे इसमें कौन कौन सा अजंता, कार्ले, नासिक दिया गया है, भाजा और कन्हेरी भी आते हैं इसी के अंतर्गत, इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था में असली मुद्रा मूलधन के कारण बढ़ जाती है। आपको बताना है किसके कारण बढ़ जाती है। आपके सामने चार विकल्प हैं और जो सही उत्तर है वो आपको बताना होगा। तो इन सब में से दूसरा विकल्प बिल्कुल सही होगा, क्योंकि दूसरे में क्या दिया गया, दूसरे में दिया गया है ब्याज दरों में कमी, ब्याज दरों में कमी। इसको ध्यान रखिएगा, अर्थव्यवस्था में असली मुद्रा मूलधन ब्याज दरों में कमी के कारण बढ़ जाती है, इसलिए दूसरा विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, हीराकुंड का संबंध इससे है। आपको बताना हीराकुंड का संबंध किससे है। आपके सामने चार विकल्प हैं, मैं आपको बता देता हूं। हीराकुंड बांध जो है वो ओडिशा के संबलपुर के पास महानदी पर बनाया गया है, इसीलिए जो इसमें सही उत्तर होगा वो तीसरा वाला होगा, इसको ध्यान रखिएगा। और मैं आपको बता देता हूं, यह उन्नीस सौ तिरसठ में पूरा हुआ था और तेरह जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को औपचारिक रूप से प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने इसका उद्घाटन किया था, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इसको नोट कर लिया करिए जो मैं बताता हूँ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किसे भारत का राष्ट्रपति के रूप में निर-, निर्विरोध चुना गया? आपको बताना है निम्न में से किसे भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध चुना गया था। आपके सामने चार विकल्प हैं और इसमें से जो सही उत्तर है वो तीसरा वाला है। तीसरे में क्या दिया गया है? तीसरे में दिया गया नीलम संजीव रेड्डी। मैं आपको बता देता हूँ, इनका चुनाव जब हुआ था तो ये उन्नीस सौ सतहत्तर में नीलम संजीव रेड्डी को भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध चुना गया था और उसका मुख्य कारण ये था कि तत्काल उस समय के जो राष्ट्रपति थे फखरुद्दीन अली अहमद, उनका निधन हो गया था, उनके कार्यकाल के दौरान ही उनका निधन हुआ था, इसीलिए ये चुनाव होना अति आवश्यक हो गया था और उसमें नीलम संजीव रेड्डी को निर्विरोध चुना गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, गाजर और आम इनका विपुल स्रोत है। विपुल मतलब सर्वाधिक होता है, विपुल बहुत लोग का नाम होता है, आप जानते रहिए विपुल का मतलब सर्वाधिक होता है। तो आपको बताना है कि गाजर और आम में कौन सा विटामिन ज़्यादा पाया जाता है? चारों विकल्प आपके सामने है। इसमें विटामिन ए, बी, सी और डी दिया गया है और जो सही उत्तर है वो आपका पहला वाला, क्योंकि विटामिन ए जो है वो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन पृथ्वी का आकार है। आपको बताना है पृथ्वी का आकार। देखिए गोलाकार, वृत्ताकार, चतुष्फलकीय या फिर जी आर. देखिए इसमें, इस क्वेश्चन में गारंटी लेता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्या 95% लोग गलती करते हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता नहीं है कि ये सही उत्तर इसका क्या है। इसमें जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से सही उत्तर है जियोड। और चूंकि ये कुछ कारण से ये आकार लिया गया है, इसको भी आपको ध्यान देना होगा। देखिए इसमें क्या है, कुछ रेशियो लिया जाता है। रेशियो क्या है, उसमें एवरेज लिया जाता है पृथ्वी के हर एक हिस्सों में गुरुत्वाकर्षण को लेकर के, और भी कई चीज़ें हैं, समुद्र तल से जुड़ी हुई चीज़ें भी हैं, तो इसलिए इसमें जियोड जो है इस विकल्प के लिए सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में कौन सा राज्य सबसे अधिक पड़ोसी राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है? भारत में कौन सा राज्य सबसे अधिक पड़ोसी राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है? उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश या फिर राजस्थान। इसमें से सही उत्तर जो है वो पहला वाला है, क्योंकि उत्तर प्रदेश, इसमें से उत्तर प्रदेश जो है वो नौ राज्यों को, राज्यों की सीमा का साझा करता है। और नौ राज्य मैं आपको बता देता हूँ, नौ राज्य में आ जाता है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड, बिहार और दिल्ली। इतने आते हैं, नौ राज्य के का साझा करता है, इनकी सीमाओं का साझा करता है, इसलिए पहला विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में उत्तर प्रदेश का गन्ना उत्पादन में कौन सा स्थान है? आपको बताना है भारत में उत्तर प्रदेश का गन्ना उत्पादन में कौन सा स्थान है। आपके सामने चार विकल्प है, पांचवा, तीसरा, दूसरा या फिर पहला। इसमें से सही उत्तर आपको बताना है। तो इसमें मैं आपको बता देता हूँ, इसमें पहला स्थान जो है उत्तर प्रदेश का है गन्ना के उत्पादन में। और इसके अलावा भी मैं बता देता हूँ कुछ ज़रूरी बातें ऐसी हैं, जैसे पहला स्थान उत्तर प्रदेश का है, लेकिन दूसरा स्थान जो है महाराष्ट्र का है, उसके बाद कर्नाटक है, फिर तमिलनाडु है, फिर आंध्र प्रदेश, गुजरात, बिहार, हरियाणा, उसके बाद पंजाब आता है। तो इस तरह से क्रम घटता जाता है, लेकिन उत्तर प्रदेश गन्ना उत्पादन में सबसे उच्चतम स्थान रखता है, लगभग पचास प्रतिशत गन्ने का उत्पादन यही करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश राज्य में यमुना एक्सप्रेसवे निम्नलिखित में से किन दो शहरों को जोड़ने के लिए बनाया गया है? आपको बताना उत्तर प्रदेश राज्य में यमुना एक्सप्रेसवे निम्नलिखित में से किन दो शहरों को जोड़ने के लिए बनाया गया है। आपके सामने चार विकल्प हैं और जो सही उत्तर है वो आपको बताना होगा। तो इसमें से सही उत्तर है तीसरा वाला, क्योंकि ये क्या करता है, ये आगरा और नोएडा को जोड़ता है।
यमुना एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश में आगरा को ग्रेटर नोएडा से जोड़ने वाला सिक्स लेन का रोड है, इसको ध्यान रखिएगा। इसके अलावा सिक्स लेन का है, लेकिन ये जो जगह लिया गया है इसमें एट लेन का लिया गया है, यहाँ तक प्रस्तावित है। बाकी इसकी लंबाई कितना है, एक सौ पैंसठ किलोमीटर, इसको भी ध्यान रखिएगा कितना है, एक सौ पैंसठ किलोमीटर, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, नीचे दिया गया चिन्ह। देखिए नीचे एक चिन्ह दिया गया है, ध्यान दीजिएगा, ट्रैफिक रूल से भी क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में। तो इसमें एक चिन्ह दिया गया है, ये संकेत क्या दर्शाता है? आपके सामने चार विकल्प हैं और जो सही उत्तर है वो आपका पहला वाला है। इसको देख करके ही आप जान जाएंगे कि ठेला एवं बैलगाड़ी मना है इस रोड पर, यह संकेत यही प्रदर्शित करता है। अगला क्वेश्चन है, तहसील स्तर पर सरकारी निकायों को क्या कहा जाता है? तहसील स्तर पर सरका-, सरकारी निकायों को क्या कहा जाता है? भारत में पंचायत समिति तहसील या तालुका स्तर पर एक स्थानीय सरकारी निकाय है, इसीलिए इसमें से जो सही उत्तर है वो पहला वाला पंचायत समिति, जो पहला विकल्प है बिल्कुल सही होगा, पंचायत समिति। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, इंदिरा आवास योजना जो एक केंद्र समर्पित योजना है का राज्य सरकार के साथ लागत महा सॉरी सहभाजन अनुपात क्या है, आपको बताना है। इंदिरा आवास योजना जो एक केंद्र समर्थित योजना है का राज्य सरकार के साथ लागत सहभाजन का अनुपात कितना है? तो इसमें जो सही उत्तर है वो आपका दूसरा वाला है, पचहत्तर पच्चीस का है। मैं आपको बता देता हूँ, इसमें पचहत्तर प्रतिशत आवासीय कमी और पच्चीस प्रतिशत गरीबी के अनुपात को ध्यान में रख करके यह योजना जो है ये अगले व्यक्ति को दी जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, एक बिस्वा का एक बीघा से क्या अनुपात है? एक बिस्वा का एक बीघा से क्या अनुपात है? आधा, एक चौथाई, एक दसवां या फिर एक बीसवां। इसमें से जो सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो चारों विकल्प में से जो सही उत्तर है वो आपका चौथा वाला है। मैं आपको बता देता हूँ, ये अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग मानक के आधार पर होता है। एक बिस्वा जो है एक बीघा का एक बीसवां भाग है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि राज्य के विकसित जो पश्चिमी क्षेत्र होते हैं उनमें एक बीघा पाँच बिस्वा होता है, जबकि अभी उत्तर प्रदेश में देखा जाए एक बीघा को एक बिस्वा में विभाजित किया गया है, इसको ध्यान रखिएगा। इसके अलावा अलग-अलग मात्रक में भी पूछा जा सकता है, उस पर भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक एकड़ कितने वर्ग गज के बराबर होता है? एक एकड़ कितने वर्ग गज के बराबर होता है आपको बताना है। अड़तालीस, चार हज़ार आठ सौ चालीस या फिर दो हज़ार पच्चीस या फिर चार हज़ार चार सौ पच्चीस या तीन हज़ार पच्चीस। इसमें से सही उत्तर आपको बताना है। इन चारों विकल्प में से सही उत्तर जो है वो पहला वाला है, चार हज़ार आठ सौ चालीस वर्ग गज के बराबर होता है, इसको ध्यान रखिएगा। इसके अलावा और मैं बता देता हूँ, एक एकड़ जो है वो जीरो दशमलव जीरो जीरो एक पाँच छः दो पाँच वर्ग मील के बराबर होता है। बाकी ये जो उत्तर पूछ, ये इसमें जो क्वेश्चन है वो वर्ग गज के आधार पर पूछा गया है। इसके अलावा अगर वर्ग मीटर पूछ लेता है तो चार हज़ार सैंतालीस, ये ज़्यादा जरूरी है, चार हज़ार सैंतालीस वर्ग मीटर भी आ सकता है, मीटर स्क्वायर भी लिखा हो सकता है, इसके बराबर होता है एक एकड़, इसको भी ध्यान रखिएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करिए। और किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इस तरीके से अगर आप क्वेश्चन पढ़ना चाहते हैं, ऐसे प्रैक्टिस सेट की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।